किसानों को इस साल कॉटन का भाव पहले जैसा नहीं मिल रहा है, इसलिए वो अब इसे स्टोर करके रख रहे हैं, ताकि तेजी आने पर वो कमाई कर सकें। पिछले साल भी काफ़ी किसानों ने कॉटन स्टोर कर रखा था, लेकिन उन्हें 2021 और 2022 जैसा भाव नहीं मिला। तब बारह हजार रुपये प्रति क्विंटल तक भाव पहुंच गया था। अब दाम लगभग छह हजार रुपये मिल रहा है। महाराष्ट्र की कुछ मंडियों में कॉटन का MSP मिल रहा तो कुछ में उससे भी कम पर बेचने पर मजबूर हैं। इसलिए अब स्टोरेज ही एकमात्र विकल्प बच रहा है, जिसे किसान अपना रहे हैं। भारत में दुनिया का 22 प्रतिशत कॉटन पैदा होता है, लेकिन यहाँ किसान उचित दाम के लिए तरस रहे हैं। किसानों को आने वाले दिनों में इसलिए कॉटन के दाम में तेजी की उम्मीद है, क्योंकि उत्पादन में कमी का अनुमान है। Cotton association of India CAI ने अपने पहले फसल अनुमान में बताया था कि 2023 से 24 में उत्पादन दो सौ पंचानवे दशमलव एक शून्य लाख गांठ होगा। एक गांठ 170 किलोग्राम कॉटन होता है। यह उत्पादन पिछले डेढ़ दशक में सबसे कम है, जबकि पिछले वर्ष का अनुमान तीन सौ अठारह दशमलव नौ शून्य लाख गांठ था। उत्पादन में कमी के अनुमान की वजह से ही किसानों को उम्मीद है कि आने वाले दिनों में दाम बढ़ेगा। किसान कॉटन को इसलिए स्टोर कर रहे हैं क्योंकि किसी एक क्षेत्र में उत्पादन में गिरावट का अनुमान नहीं है, बल्कि सभी क्षेत्रों में उत्पादन में कमी की बात कही गई है। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अनुसार उत्तरी क्षेत्र में राजस्थान, हरियाणा और पंजाब आते हैं। इसमें पिछले साल की तुलना में 43 लाख गांठ का अनुमान है। मध्य क्षेत्र में गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र आते हैं। इसमें उत्पादन एक सौ उनासी दशमलव छह शून्य लाख गांठ होने की उम्मीद है, जो पिछले साल एक सौ चौरानवे दशमलव छह दो लाख गांठ था। दक्षिण क्षेत्र में कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश आते हैं। इसमें उत्पादन सड़सठ दशमलव पाँच शून्य लाख गांठ रहने का अनुमान है, जो कि पहले चौहत्तर दशमलव आठ पाँच लाख गांठ थी। साल 2023 से 24 के मार्केटिंग सीजन के लिए मध्यम रेशे वाली कपास का न्यूनतम समर्थन मूल्य 6,620 रुपये प्रति क्विंटल, जबकि लंबे रेशे वाली किस्म का दाम 7,020 रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है। महाराष्ट्र राज्य की ज्यादातर मंडियों में दाम 5,500 से 6,500 रुपये प्रति क्विंटल तक चल रहा है, जो किसानों को मंजूर नहीं है, इसलिए वो कॉटन स्टोर करके रख रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.